फूड फैक्ट्स हम सभी को पसंद है किसी भी सिचोशन में खाना इसलिए आज की वीडियो में हम बात करेंगे 12 अमेजिंग फूड फैक्ट्स की तो हेलो दोस्तो मैं हूँ इकांश और आप देख रहे हैं इकांश फैक्ट्स तो ज़्यादा टाइम वेस ना करते हुए चलिया आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं एक पांश बनाने के लिए हनी भी वरकर्स को दो मिलियन फूलों से भी ज़्यादा रस चूसना पड़ता है बीट रूट यानी चुकुंदर को अगर आप पानी में उबाल लें और हर रोज सोने से पहले उस पानी से अपने सर की मसाज करेंगे तो ये आपको डेंटर्फ से चुटकारा पाने में हेल्प करेगा अस्ट्रेलिया वर्ड में सबसे ज़्यादा मास खाने वाली कंट्री है और वहीं इंडिया सबसे कम मास खाने वाली कंट्री बदाम पीच फैमली को बिलोंग करते है और पीच फैमली रोस फैमली को बिलोंग करती है कोफी बीन्स आपको बैड ब्रीजिंग से छुटकारा दिला सकते हैं अगर आप रोस्टीड कोफी बीन्स को चबा कर खाएंगे तो ये आपके मूँ में मुझूद बैड बैक्टीरिया से आपको बचाएगा और ये वही बैक्टीरिया होते हैं जो आपके मूँ में बद्बू का कारण बनते हैं अगर आप प्याज काटते टाइम लकडी ये चम्मच को जाथ से काटेंगे तो आपको आंसू नहीं आएंगे राइस एक वर्सेटाइल फूड है क्योंकि इसका इस्तेमाल बियर डॉग फूड बेबी फूड ब्रेकफास सेरेलेक्स स्नैक्स फ्रोजन फूड सोस और भी नजाने कितने ही फूड बनने में किया जाता है गाजर में फैट तकरीबन नाके बराबर होता है आपको ये बाजानकर हैरानी होगी कि मुफली से डाइनामेट बनाया जा सकता है अगर आप माइक्रोवेव में अंगूर को गरम करेंगे तो अंगूर बलास्ट हो जाएगा एक चल्ली या कॉन्ड की एक लाइन में इवन नमबर के दाने होते हैं एमरजन्सी कंडिशन्स में नारियल पानी को बलेड प्लाजमा की जगा भी इस्तेमाल दिया जा सकता है तो ये थे आग के फूड फैक्स आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी जल्दी मिलते हैं नए वीडियो के साथ तब तट के लिए प्लीस लाइक और सब्सक्राइब हाँ चानल गुडबाई टेक क्योड